फ्रेंड्स, मैं ऋषि गुजर आपका welcome करता हूं अपने परिवार में। और देखिए आज अपन समझेंगे कि देखिए jet exam के लिए अपने आप को कैसे प्रिपेयर करें और देखिए अब क्या क्या पढ़े, किन चीज़ों को छोड़े और किन बातों का ध्यान रखें जिससे अपन jet exam में बेहतर से बेहतर परफॉर्म कर सके। तो देखिए यार, सबसे पहली चीज़ आपसे कहूंगा कि देखिए आपको पॉजिटिव रहना है, नेगेटिव बिल्कुल भी नहीं सोचना है, पॉजिटिव रह के। और अब आपके पास जो टाइम बचा उसमें आपको स्टडी करनी है, मेहनत करनी है, नेगेटिव बिल्कुल नहीं सोचना। और देखिए कॉन्फिडेंस में रहना है, कॉन्फिडेंस अपने आप में रखना है, विश्वास रखना है, खुद में आत्मविश्वास रखना है कि यार मैं कर सकता हूँ, कुछ अच्छा कर सकता हूं, बेहतर से बेहतर परफॉर्म कर सकता हूं। देखिए आपको है लूज कॉन्फिडेंस भी नहीं रखना और ओवर कॉन्फिडेंस भी नहीं होना, ये दोनों ही आपको है आपकी परफॉर्म है उसको गिरा देंगे। तो देखिए कॉन्फिडेंस में रहना है और पॉजिटिव रहना है, नेगेटिव बिल्कुल नहीं सोचना। अब देखिए आपको क्या करना है, आपने जितना भी सिलेबस कवर कर लिया, जितना भी पढ़ लिया, अब आपको कोशिश करनी है उसका रिवीजन जितना हो सके, जितनी बार हो सके उसका रिवीजन करिए, ताकि देखिए उसमें से आपने जो पढ़ा है उसमें से कोई क्वेश्चन आ जाए तो वो गलत नहीं हो, वो तो आप सही कर सके। इसके लिए देखिए आपको चाहिए कि आपको रिविजन करना है, जितना पढ़ लिया उसको बार बार देखना है, बार बार रिवीजन करना है। बाकी देखिए आपको है जो भी कोई ज्यादा बड़े टॉपिक्स हो और आपने बिल्कुल ही नहीं पढ़े तो उनको आपको छोड़ देना है। बाकी जो छोटे टॉपिक्स हो आपको समझने में ईजी लग रहे हैं और आपसे बिल्कुल जल्दी कवर हो सकते हैं, उन टॉपिक्स को आप क्लियर कर सकते हैं यदि आपने पहले नहीं पढ़ा है तो। बाकी आपको कोशिश करनी है कि आपको न्यू नहीं पढ़ना, पुराना ही पढ़ना है, जो आपने पहले पढ़ा था उसी को बार बार रिविजन करना है, उसी का बार बार रिविजन करते रहना है जब तक कि एग्जाम नहीं लग जाए। अब देखिए चार तीन चार दिन का टाइम बचा है तो तीन चार दिन में देखिए आप जितनी बार रिविजन करेंगे उतना ही अच्छा है। इसके अलावा देखिए आपको क्या करना है दोस्तों, जैसे कि आपको नेगेटिव बिल्कुल नहीं होना। जैसे कि आप किसी दोस्त से बात करते हो, टेस्ट देते हो और आपको दोस्त कोई आपको क्वेश्चन पूछ लेता है, आप टेस्ट देते हो, आपके कम मार्क्स आ जाते हैं, तो यार इन चीजों से आपको नेगेटिव नहीं होना, इनसे आपको नेगेटिव नहीं होना, बिल्कुल आपका कॉन्फिडेंस गिराना नहीं है, कॉन्फिडेंस में रहना है। यदि आपका दोस्त आपसे कोई क्वेश्चन पूछता है तो देखिए आपका कॉन्फिडेंस बिल्कुल गिर जाएगा। तो उस टाइम यार अपने आप को पुशअप करना है, कॉन्फिडेंस बढ़ाना है कि यार हो सकता है यार वो क्वेश्चन हाई लेवल का पूछ लिया हो, ऐसा क्वेश्चन पेपर में नहीं आएगा, तो ऐसी सोच साच के और अपने आप को है कॉन्फिडेंस में रखना है यार, तभी आप बेहतर से बेहतर परफॉर्म कर पाएंगे और ज्यादा से ज्यादा मार्क्स गेन कर पाएंगे। देखिए आपको न्यू बुक नहीं पढ़ना बिल्कुल भी, और इसके अलावा देखिए न्यू नोट्स आपने नहीं पढ़ना, आपने जो पढ़ रहे हैं उन्हीं में विश्वास रखना है, उन्हीं को बार बार पढ़ते रहना है। इसके अलावा देखिए प्रॉपर नींद लीजिए यार, आप है ऐसा नहीं करिएगा कि यार अब पाँच छः दिन बचे हैं तो पाँच छः दिन में मैं दिन रात ही लगाए रहता हूँ। देखिए आपको नींद में कोई कंप्रोमाइज नहीं करना, नींद पूरी लेनी है। कंप्रोमाइज करना है फालतू की एक्टिविटी में, जिन भी एक्टिविटी में आपका और टाइम खराब हो रहा है, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हो गए, इधर उधर आना जाना घूमना, इन चीजों को बिल्कुल ही बंद कर दीजिए। और बाकी अपना पूरा टाइम है देखिए आपको स्टडी में दो, बाकी सोने में भी अपना टाइम दो। आप सोएंगे फ्रेश आपका माइंड रहेगा, बेहतर ढंग से आप स्टडी कर पाएंगे और बेहतर से बेहतर आप है एग्जाम में परफॉर्म कर पाएंगे। तो देखिए यार आपको नेगेटिव नहीं सोचना, ऐसे सोचिए यार जितना पढ़ लिया वो खूब है यार, अब मैं क्या कर सकता हूँ। देखिए यदि आपने नहीं पढ़ा, आपका सिलेबस पूरा नहीं हुआ तो कोई बात नहीं यार, ऐसे सोचिए जो हुआ है वो अच्छा ही हुआ है और जो आगे होगा वो भी अच्छा ही होगा। पॉजिटिव सोचिए यार, आप नेगेटिव सोचेंगे कि यार देखिए मेरा तो सिलेबस भी पूरा नहीं हुआ, क्या करूं, इतने सारे टॉपिक्स मेरे क्लियर नहीं हुए, तो यार जितना हो गया उसको तो आप अच्छी तरह कर लो, बाकी नहीं हुआ उसको छोड़ो। पॉजिटिव सोचो कि जो हुआ है अच्छा हुआ है और मेरे साथ अच्छा ही होगा, अच्छा ही मेरा पेपर जाएगा और मैं इस jet exam को करेक्ट कर लूंगा। तो और देखिए आप jet की omr sheet शीट भरने की प्रैक्टिस कर लीजिएगा, उसका प्रिंट निकला लेना या कैसे भी। हमने पहले आपको बता दिया था कैसे omr sheet भरना है और कैसे आपको पेपर में किन बातों का ध्यान रखना है, वो वीडियो आप देख लीजिएगा। एक वीडियो अपन ने और डिस्कस किया था जिसमें अपन ने jet में बातें बताई थी किन किन बातों का आपको ध्यान रखना है, क्या क्या लेके जाना है, वो सब चीजें अपन ने दो वीडियो अपन ने पहले डिस्कस कर लिए। तो वो वीडियो देख के और आप समझ सकते हैं कि कैसे क्या आप omr sheet भरना है, किन बातों का ध्यान रखना है, वो सब देख के और दोस्तों आप है अपनी स्टडी करो यार, आप न्यू कुछ मत पढ़ो, जो पहले पढ़े हो उसी को रिविजन करते जाओ। और इसके अलावा देखिए आप क्या करिए, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है जितने हो सके दोस्तों ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सोल्व करिए यार। आपको करना क्या है, देखिए यदि आपने बिल्कुल ही नहीं पढ़ा या थोड़ा बहुत पढ़ा है तो अब आपको कोशिश करनी है जितने हो सके यार ऑब्जेक्टिव सोल्व कर लीजिए। थ्योरी पढ़ने का आपके पास टाइम नहीं है तो ऑब्जेक्टिव में लग जाइए, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सोल्व कर लीजिए, टेस्ट दीजिए। इसके अलावा देखिए कोई आप टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर लीजिए और टेस्ट देते रहिए, ऑब्जेक्टिव सोल्व करते रहिए। तो दोस्तों अब आपके पास टाइम है ऑब्जेक्टिव सोल्व करने का, रिविजन करो प्लस ऑब्जेक्टिव सोल्व करो। तो ये दो ही बातें आपको ध्यान रखनी है कि रिविजन करना है और इसके अलावा क्या करना है, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है सोल्व करना है। इसके अलावा पुराने पेपर है उनको आप देख लेना, पुराने पेपर में से भी यार आपको काफी हेल्प होगी। तो देखिए पुराने पेपर है, जितने भी पुराने पेपर है उनको आप एक बार देख लेना, आपके पास टाइम है भी तो पुराने पेपर के आप आंसर अच्छी तरह उनको देख के जाओ यार, उनमें से भी आपको काफी हेल्प मिलेगी। हो सकता है दोस्तों कई बार क्या होता है क्वेश्चन रिपीट हो जाता है, तो पुराने पेपर आपके, आपको मिल जाएंगे। देखिए हमने भी सोल्व करा रखे हैं, तो वो वीडियो आप देखिए, पुराने पेपर करिए और अच्छे से अपनी जो तैयारी है उसको बेहतर करिए, न्यू कुछ मत पढ़िए। तो दोस्तों इतना ही है कि आप पॉजिटिव रह के और कॉन्फिडेंस में रह के आप तैयारी करिए, आप जरूर दोस्तों jet exam को करेक्ट करेंगे। इतना है दोस्तों, जय हिंद, जय भारत, बेस्ट ऑफ लक।